24 घंटे में कोरोना के सात सौ बावन मामले, चार की मौत, केरल में सबसे एक्टिव केस। WHO ने कहा कि एक महीने में संक्रमण बावन प्रतिशत बढ़ा। मुख्तार अंसारी के करीबी बिल्डर पर सरकार की कार्रवाई, एफआई टावर पहुँचा बाबा का बुलडोजर। नए विवाद की जड़ बनी फारस की खाड़ी, दो मुस्लिम दोस्त हो गए आमने सामने, ईरान ने रूसी दूत को किया तलब। आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर की मौत, मंच पर बोलते बोलते दिल का दौरा। विक्की कौशल बने बॉलीवुड के पहले एक्टर जिन्हें इंस्टाग्राम ने किया फॉलो। कंज्यूमर अफेयर्स डिपार्टमेंट में निकली भर्ती के लिए चल रहे आवेदन की लास्ट डेट करीब, जल्द करें अप्लाई। नहीं रहे मशहूर कॉमेडियन बोड़ा मणि, दोनों किडनी खराब होने के कारण गई जान। एक हजार साल होगी राम की आयु, चंपत राय ने बताया कैसे किया जा रहा राम मंदिर का निर्माण। पहले संदीप महेश्वरी से तकरार, फिर पत्नी से मारपीट, एक महीने में दो बार विवादों में घिरे बिंद्रा। इमरान खान को नहीं मिली राहत, तोशखाना मामले में सुप्रीम कोर्ट ने वापस लौटाई याचिका। नए साल के जश्न के लिए पहाड़ों पर पहुँच रहे लोग, भारी भीड़ की वजह से जाम में जूझ रहे लोग। आतंकी हमले में शहीदों को श्रद्धांजलि, एक यूपी, दो उत्तराखंड के जवान शहीद। एसपी नेता वासुदेव यादव की बढ़ी मुश्किलें, आय से अधिक संपत्ति मामले में जाँच तेज, विजिलेंस टीम जल्द दायर करेगी चार्जशीट। गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी का दीक्षांत समारोह, सीएम योगी ने छात्राओं को किया सम्मानित, कहा समस्याओं को स्वीकार करना जरूरी। पीसीएस 2023 के इंटरव्यू का शेड्यूल जारी, कल जारी हुआ था पीसीएस मेंस का रिजल्ट। इस बुलेटिन में बस इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहे Youth News Online के साथ।